हेलो गाइस, I hope आप सभी अच्छे होंगे। और अभी जो sixty eighth B P S C prelims का एग्ज़ाम हुआ है, आप सभी का अच्छा गया होगा। तो ज़रूरी ये है कि हम बिना टाइम वेस्ट किए जो मेंस है उसके प्रिपरेशन में लग जाएं। तो हमें ये नहीं सोचना है कि हमारे मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, कम है, ज़्यादा है या कुछ भी, इस बातों पे ध्यान नहीं देना है। सबसे ज़रूरी हम मेंस होता है हमारे लिए, तो हम उसका प्रिपरेशन शुरू कर देंगे अभी से। तो अभी जो भी बदलता हुआ पैटर्न है उसमें हमें सबसे ज़रूरी है कि जानें कि मेंस का पैटर्न क्या है। अभी बहुत सारे चेंजेस किए जा रहे हैं सब्जेक्ट्स में, पैटर्न में, फॉर्मेट में, तो इन सभी के लिए ज़रूरी है कि हम अच्छे से पहले समझें, सिलेबस को देखें। तो इसी सीरीज़ में हम अपना आज पहला वीडियो लाए हैं जो कि bpsc Mains Exam Pattern 2023 से रिलेटेड है। इसके बारे में आज हम लोग देखेंगे दोस्तों। तो चलिए हम देखते हैं। अच्छा दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो इनमें पसंद आए तो ज़रूर लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे मैंने विषय कोड दे दिया है, यहाँ पे विषय दिया है, यहाँ पे पूर्णांक यानी कितने मार्क्स के होते हैं, और यहाँ पे परीक्षा की अवधि दी हुई है, टाइमिंग जितने मिलते हैं हमें वो। सबसे पहला हमें पेपर देना पड़ता है सामान्य हिंदी का, दूसरा होता है जी एस वन, फिर जी एस टू, और तीसरा जो अभी अभी एक न्यू पेपर ऐड हुआ है निबंध का, और यहाँ पे हमारे लिए एक वैकल्पिक विषय जो हमेशा से है, ऑप्शनल जो हमारा होता था वो है। अब हम बात करें अगर कि हमारे मार्क्स कितने होंगे इसमें, सामान्य हिंदी के लिए यहाँ पे हमें हंड्रेड मार्क्स मिलते हैं, जी एस वन के लिए तीन सौ मार्क्स। अच्छा दोस्तों, ये जो सामान्य हिंदी है ना, ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है। चलिए दूसरा है और जी एस टू जो है वो भी तीन सौ अंक का होगा, और निबंध जो हमारा नया पेपर है वो भी तीन सौ अंक का होगा। और रही बात वैकल्पिक विषय की, तो चेयरमैन सर के द्वारा पहले बोला गया था कि ये मतलब कि आ, इसके लिए भी तीन घंटे टाइम होंगे या कुछ ऐसे, तो मतलब अब ये बता क्लियर हो गया है कि दो घंटे टाइमिंग होंगे और ये एम सी क्यू बेस्ड होंगे और हंड्रेड मार्क्स के ये होंगे। चलिए अब हम अगर बात करें टाइमिंग की, तो सामान्य हिंदी के लिए भी हमें तीन घंटे मिलते हैं और जी एस वन के लिए भी तीन घंटे मिलते हैं, जी एस टू के लिए भी तीन घंटे, निबंध के लिए भी तीन घंटे दिए जाएंगे। साथ ही में वैकल्पिक विषय, चूँकि यह सौ मार्क्स के ही हैं, एम सी क्यू टाइप है, तो तीन घंटे बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, तो ये दो घंटे के होंगे। अब हम आते हैं थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं दोस्तों।
यहाँ पे बात करेंगे हम पेपर वन से। देखिए, पेपर वन जो है उसमें पहला सेक्शन होता है भारत का आधुनिक इतिहास और भारतीय संस्कृति। इसमें हमें तीन क्वेश्चन करने होते हैं। आ, हाँ, तीन क्वेश्चन। अभी कुछ फॉर्मेट भी चेंज हुआ है इसलिए थोड़ा सा कन्फ्यूज़न लग रहा है, बट अगर आपको जो क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट है उससे रिलेटेड भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, हम वो भी वीडियो लेकर आएंगे आपके लिए। अब यहाँ पे जो दूसरा सेक्शन होता है ना, उसमें से राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वर्तमान घटनाचक्र, यानी जो भी समसामयिकी यानी करंट अफेयर्स होते हैं उससे रिलेटेड प्रश्न होते हैं, तीन प्रश्न होते हैं यहाँ से भी। अब तीसरा सेक्शन है हमारा सांख्यिकी विश्लेषण आरेखन और चित्रण, यानी ये जो है वो स्टैटिक्स जो करने होते हैं, यहाँ से दो क्वेश्चन करने होते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे अपने जीएस टू के बारे में। चलिए, और जीएस पेपर टू सामान्य अध्ययन पेपर टू, यहाँ पे फर्स्ट सेक्शन जो है हमारा वो भारतीय राज्य व्यवस्था से रिलेटेड है, यानी पॉलिटी। दूसरा भारतीय अर्थव्यवस्था और भारत का भूगोल, यानी इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी। यहाँ पे ना भूगोल जो है ना, ये ज्योग्राफी, उससे बहुत कम ही प्रश्न देखने को मिलते हैं, और अगर प्रश्न होते भी हैं ना तो वो बिहार से रिलेटेड ही ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। यहाँ से भी तीन क्वेश्चन होंगे। और जो तीसरा सेक्शन होगा भारत के विकास में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका और प्रभाव, तो ये साइंस टेक है, जो कि मेनली यहाँ पे ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि किस तरह से जो भारत का विकास है या समाज कल्याण है उसमें किस तरह से साइंस टेक एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। जैसा कि प्रश्न पूछा गया था कि स्मार्ट सिटी के लिए साइंस टेक का जो योगदान है, या फिर जल संरक्षण वगैरह से रिलेटेड, या फिर जो ऊर्जा है उससे रिलेटेड प्रश्न इसमें आते हैं। तो ये भी twenty sorry seventy two marks के होते हैं और दो प्रश्न यहाँ से भी करने होते हैं हमें। अब आती है बारी हमारे नए पेपर, नए पेपर से मतलब है निबंध का, जो अभी अभी ऐड किया गया है, तो हम उसके बारे में भी देख लेंगे। चलिए, मैं पहले थोड़ा सा इसको सही कर लेती हूँ। तो ये जो हमारा निबंध का पेपर होगा दोस्तों, इसमें भी तीन सेक्शन होंगे और तीनों के लिए यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स दिए जाएंगे। तीनों में चार चार विकल्प दिए रहेंगे जहाँ से एक प्रश्न हमें करने होंगे।
वैसे ही मतलब तीनों में चार चार विकल्प मिलेंगे। अब जो ये तीसरा सेक्शन होगा ना, वो बिहार से संबंधित होगा। जैसा कि चेयर सर, चेयरमैन सर ने क्लियर किया था कि ये बिहार के स्टूडेंट्स को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए उनके आ, उनके लिए स्पेशली इसको ऐड ऑन किया जा रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात उन्होंने इस बारे में ये कहा कि भाई जी एस टू जो जी एस का हमारा एग्ज़ाम होगा वो तो हम यहाँ पे दे ही रहे हैं। सबसे जो निबंध जो होगा वो इन सभी से अलग होगा, मतलब कि जो भी हमारी लेखन शैली है या फिर विश्लेषण क्षमता है उसकी जांच यहाँ पे की जाएगी। तो ये जी एस वन और जी एस टू से डिफरेंट होगा। जितनी भी टॉपिक्स हो सकते हैं जिससे क्वेश्चन बन सकते हैं, मतलब क्वेश्चन मतलब जिस पे निबंध लिखे जा सकते हैं, वो सारे क्वेश्चन दिए जा सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे बताया गया चेयरमैन सर के द्वारा कि बिहार से संबंधित है तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यहाँ पे भी बिहार में क्या समस्या है, ये सभी चीज़ें मतलब ये भी पूछी जा सकती है। लेकिन हाँ, यहाँ पे कोई भी संस्कृति, यहाँ के त्यौहार, यहाँ के वेशभूषा या फिर खान पान, जैसे कि उन्होंने कहा कि लिट्टी चोखा के बारे में भी वो दे सकते हैं, तो मतलब ये सारी चीज़ें यहाँ पे महत्वपूर्ण होंगी। तो विश्लेषण क्षमता आप यहाँ पे जांच करनी है दोस्तों। आ, तो हमारा ये आज का जो भी वीडियो था वो कंप्लीट हो गया है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करेंगे दोस्तों। अच्छा, अगर आपको क्वेश्चन पेपर के फॉर्मेट के लिए भी एक वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर बताएंगे, हम उसके लिए भी एक वीडियो लेके आएंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।